हेलो गाइस, आपका मेरे चैनल स्मार्ट स्टडी में स्वागत है। आज हम शिक्षा निदेशालय की तरफ से दी जाने वाली कार्यपत्रक नंबर 44 करेंगे, जो कि class8 की है और विषय है विज्ञान। ये वर्कशीट 30 दिसंबर 2021 की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की इंटरेस्टिंग वर्कशीट। वर्कशीट शुरू करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए देखते हैं आज की वर्कशीट बल तथा दाब। हमने सीखा किसी वस्तु की एक दिशा में लगाए गए बल जुड़ जाते हैं, इसीलिए जिस दिशा में बल लगता है वह बताना ज़रूरी है। तो बेटा पिछली वर्कशीट में हमने देखा था कि अगर एक ही दिशा में बल लगाया जाता है, मान लो यहाँ पे भी 5 और 5 न्यूटन यहाँ पे बल लगाया गया है, तो वो बल क्या होंगे, आपस में जुड़ जाएंगे। वो बल क्या होंगे, आपस में जुड़ जाएंगे। इसीलिए जब हम बताते हैं कि हम बल लगा रहे हैं तो वो उसकी दिशा बतानी ज़रूरी है, क्योंकि अगर 5 इस दिशा में 5 न्यूटन इस दिशा में बल लगाया जाए और 5 न्यूटन इस दिशा में बल लगाया जाए तो वो ज़ीरो हो जाएगा, है ना। तो ये विपरीत दिशा में है, इसीलिए क्या कहा जा रहा है कि एक ही दिशा में बल लगाए जाएँ तो बल जुड़ जाते हैं, जिस दिशा में बल लगता है वह बताना ज़रूरी है। किसी वस्तु पर लगाया गया बल उसकी गति को बदल सकता है। अगर किसी वस्तु पर बल लगाते हैं तो वो उसकी गति को बदल सकता है। यदि बल गति की दिशा में है तो गति बढ़ जाएगी। यदि मान लो यहाँ पे कोई बॉल है, देखो इस तरह से कोई बॉल जा रही है, ठीक है, इस तरह से वो मूव कर रही है और हमने इसी तरह और बल लगा दिया तो क्या होगा, बल की जो बॉल है उसकी गति क्या होगी, और तेज़ हो जाएगी, बढ़ जाएगी। और इसके विपरीत यदि गति की दिशा में विपरीत दिशा में हो, बल्कि मान लो कि बॉल यहाँ से आ रही है, ठीक है, और हमने इस तरफ से बॉल बल लगा दिया, इस तरफ से हमने क्या लगा दिया, बल लगा दिया, तो वस्तु की गति में कमी आ जाएगी। वस्तु की गति में क्या आ जाएगी, कमी। अगर जिस डायरेक्शन में बॉल जा रही है उस डायरेक्शन में आपने और धक्का दे दिया तो क्या होगा, बल जो बॉल की गति है वो बढ़ जाएगी। और अगर आप विपरीत दिशा से बल लगाते हैं तो या तो वो अगर ज़्यादा बल लगा दे तो रुकी जाएगी, और अगर कम बल लगाया तो उसकी गति क्या हो जाएगी, धीमी हो जाएगी, कम हो जाएगी। उदाहरण के लिए देखो क्या कहा गया है कि कीपर जो गोल कीपर है, गोल बचाने के लिए गेंद की तरफ कूदता है और उछलता है और उसके द्वारा लगाया गया बल गेंद को रोक सकता है या उसकी दिशा को बदल सकता है या गोल होने से बच सकता है। देखो जैसे बॉल यहाँ से आई है ना, ये देखो ये रही बॉल यहाँ से आई और इसने बल कहाँ से लगाया, इस डायरेक्शन में, तो विपरीत दिशा में लगाया। या तो ये क्या करेगा, बॉल को यहाँ पे रोक देगा या बॉल को विपरीत दिशा में फेंक देगा ना। तो ये क्या हो गया, एक उदाहरण दिया गया है। देखो समझो, गोल कीपर को गोल बचाने के लिए गेंद की तरफ कूदता है या उछलता है तो उसके द्वारा लगाया गया बल गेंद को रोक सकता है, या तो रोक देगा या उसकी दिशा को बदल देगा और गोल होने से बच सकता है। दूसरा देखते हैं, एक दूसरी तरफ एक टायर को तेज़ी से चलाने के लिए, जैसे ये टायर है इसी डायरेक्शन में चल रहा है, इसको तेज़ी से चलाने के लिए इस पर बार बार गति की दिशा में धक्का लगाया जाता है कि ये इसी दिशा में जा रहा है और इसी दिशा में क्या लगाया जा रहा है, धक्का लगाया जा रहा है, जिससे इसकी गति जो है वो तेज़ हो जाती है। जिसका अर्थ है कि बल को किसी वस्तु की गति की दिशा में लगाने पर उसकी गति बढ़ जाती है। अगर बल को उसकी गति की दिशा में लगाया जाए और बल लगाया जाए तो बल की गति बढ़ जाएगी, उसकी विपरीत दिशा में लगाया जाए तो बल क्या होगा, जो गति है वो रुक जाएगी। ठीक है, किसी वस्तु की गति या उसकी गति की दिशा में या दोनों में परिवर्तन, या तो वस्तु की गति में परिवर्तन हो या गति की दिशा में, समझ रहे हो, वस्तु, वस्तु की गति मतलब कि उसकी स्पीड कम या ज़्यादा हो जाए या उसकी दिशा जैसे इस, इस डायरेक्शन में आ रही थी, यहाँ से आपने धक्का दिया बॉल इस तरफ चली गई। एक बैट जो होता है, बॉल क्रिकेट में क्या होता है, बॉल फेंकी और क्रिकेटर ने और जो बैट्समैन है उसने क्या किया, और जोर से बल लगाया जिससे कि बॉल को क्या किया, विपरीत दिशा में, दूसरी दिशा में भेज दिया ना। तो क्या होगा, या तो गति की दिशा में क्या होगा, परिवर्तन हो जाएगा, या गति में ही वस्तु की जो गति है या तो धीरे हो जाएगी, कम हो जाएगी। इन दोनों ही परिवर्तन में वस्तु की अवस्था में परिवर्तन आता है। तो यहाँ पे कौन सा परिवर्तन आ रहा है, वस्तु की अवस्था में, या तो गति में आ जाए या उसकी दिशा में आ जाए, दोनों ही कैसा परिवर्तन है, वस्तु की अवस्था में परिवर्तन। कुछ परिस्थितियाँ ऐसी भी होती है जिसमें वस्तु की गति के लिए स्वतंत्र नहीं होती, मतलब वहाँ पे गति ज़रूरी नहीं है। देखो उदाहरण के लिए आटे की एक लोई को हाथ से दबाना और चपाती बनाने के लिए आटे की लोई को बेलना। हम क्या करते हैं, आटा होता है उसकी लोई बनाते हैं और उसको चपाती बनाने के लिए बेलन से बेलते हैं, तो हमारा बल लगता है उसके अंदर, लेकिन उसमें क्या होता है, वस्तु के आकार में परिवर्तन आ जाता है। इन स्थितियों में लगाया गया बल वस्तु के आकार में परिवर्तन कर देता है। तो हमने देखा या तो वस्तु की अवस्था बदलती है या क्या होता है, वस्तु के आकार में परिवर्तन आ जाता है बल लगाने से। ठीक है, अब कुछ क्वेश्चन आंसर है तो देखते हैं क्या क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर वन, दो स्थितियों के उदाहरण दीजिए जिसमें बल के कारण किसी वस्तु की अवस्था में परिवर्तन होता है। तो अवस्था में परिवर्तन कब हुआ था, ऐसी चीज़ें बतानी, या तो उसकी गति में परिवर्तन हो या उसकी गति की दिशा में परिवर्तन हो। तो आइए करते हैं आंसर। तो देखिए आंसर क्या होगा बेटा, हॉकी के खिलाड़ी का गेंद पर प्रहार। हॉकी का खिलाड़ी जो गेंद पर प्रहार करता है तो गति की दिशा को और अधिक बढ़ा देता है। और दूसरा, कुएं से रस्सी को ऊपर खींचना। कुएं से हम क्या कर रहे हैं, रस्सी को ऊपर खींच रहे हैं, तो उसकी अवस्था में क्या आ रहा है, परिवर्तन आ रहा है। ध्यान से समझो, हॉकी के खिलाड़ी का गेंद पर प्रहार करना या कुएं से रस्सी को ऊपर खींचना, ये हो जाएंगे अवस्था में परिवर्तन। वस्तु की क्या आ रही है, अवस्था में परिवर्तन आ रहा है। बल लगाने से वस्तु क्या आ रही है, ऊपर आ रही है, उसकी गति में परिवर्तन आ रहा है। जितना ज़्यादा बल लगाएंगे उतनी तेज वस्तु ऊपर आएगी ना। ठीक है, अब हम करते हैं प्रश्न नंबर टू, निम्नलिखित स्थितियों में बल के प्रभाव को पहचानिए। या तो क्या होगा, बल लगाने से आकार में परिवर्तन होगा या गति में परिवर्तन होगा या दिशा में परिवर्तन होगा। तो सबसे पहले नींबू निचोड़ना, नींबू का एक टुकड़ा निचोड़ना। जब हम नींबू का एक टुकड़ा निचोड़ते हैं तो क्या होता है, उसके आकार में परिवर्तन आता है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, ए, आकार में परिवर्तन। ठीक है, लोहार द्वारा हथौड़े से लोहे के एक गर्म टुकड़े को पीटना। एक लोहे का एक गर्म टुकड़ा है, उस पर लोहा, लोहार क्या कर रहा है, उसे पीट रहा है, तो वो भी क्या करेगा, जब वो पीटेगा तो उसमें क्या फर्क आ जाएगा, उसके आकार में परिवर्तन आ जाएगा। तो बी में भी हम क्या लिखेंगे, आकार में परिवर्तन। ठीक है, बी में भी हमने क्या लिखा, आकार में परिवर्तन। मतलब यहाँ अगर इसको वन मानते हैं तो यहाँ पे भी वन हो जाएगा, यहाँ पे भी वन। दूसरा देखते हैं, एक कार का ब्रेक लगने पर अचानक रुक जाना। कार पे ब्रेक लगती है तो अचानक रुक जाती है, तो क्या हुआ है, उसकी गति में परिवर्तन हुआ, मतलब तेज चल रही थी और वो स्पीड उसकी रुक गई है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, सी आ जाएगा, गति में परिवर्तन। नंबर टू में क्या आ जाएगा, ये नंबर टू मान लेते हैं हम, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, गति में परिवर्तन समझ के करना है बेटा। देखो क्या कहा जा रहा है कि एक कार पर ब्रेक लगने से क्या होगा, उसकी गति में परिवर्तन आ जाएगा। नंबर थ्री, एक बल्लेबाज द्वारा गेंद को मारना, एक बल्लेबाज ने द्वारा गेंद को मारना, तो देखो इसमें क्या होगा, दिशा में परिवर्तन हो जाएगा। इसमें क्या हो जाएगा, दिशा में परिवर्तन। इसे यहाँ पे लिख देंगे हम डी, दिशा में परिवर्तन। वैसे तो देखो अगर इसके अंदर आएगा तो देखो जो बल्लेबाज मारेगा तो गति में भी परिवर्तन होगा, गति बढ़ जाएगी बॉल की, और क्या होगा, दिशा में भी परिवर्तन आएगा। तो आप चाहें तो यहाँ दोनों लिख सकते हैं कि गति में भी परिवर्तन होगा और दिशा में भी परिवर्तन होगा। अदरवाइज यहाँ पे लिख दीजिएगा दिशा में परिवर्तन। अब हम करते हैं प्रश्न नंबर तीन, अपने आसपास ऐसे उदाहरण दीजिए जिसमें बल की गति और दिशा, बल की गति की दिशा और अवस्था बदल देता हो। मतलब ऐसा उदाहरण देना जिससे क्या हो, बल्कि जो गति है वो बदले, उसकी दिशा बदले और उसकी स्पीड बदल जाए दोनों में। तो देखो बल्लेबाज द्वारा गेंद को मारना, देखो यहाँ पे एक अच्छा सा एग्जांपल दिया गया कि बल्ले द्वारा बल्लेबाज द्वारा गेंद को मारना, जब बल्लेबाज गेंद को मारता है तो क्या होता है, उसकी दिशा क्या होती है, बिल्कुल बदल जाती है ना, उसकी दिशा बदल जाती है। और टायर को धक्का मारना, टायर को धक्का मारने से क्या होता है, उसकी गति बदल जाती है, है ना। तो ये इसके एग्जाम्पल होंगे, आप यहाँ पे और भी कोई एग्जाम्पल लिख सकते हैं। अब हम करते हैं प्रश्न नंबर फोर, क्या होगा यदि लगाया गया बल वस्तु की गति की दिशा के विपरीत दिशा में हो। अगर जो बल लगाया जा रहा है वो वस्तु की दिशा के विपरीत दिशा में हो तब क्या होगा। तभी हमने समझा था कि अगर उसी दिशा में लगाया जाएगा तो बल जुड़ जाते हैं, अगर विपरीत दिशा में लगाया जाएगा तो जो गति है वो क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो आइए करते हैं इसका आंसर हम। तो देखते हैं कि क्या होगा अगर क्या लगाया जाए, वस्तु लगाया गया बल वस्तु की दिशा के विपरीत दिशा में लगाया जाए। तो आइए देखते हैं हम क्या होगा इसका आंसर बेटा। यहाँ पे देखिए, यदि यदि बल गति की, आंसर नंबर फाइव है बेटा, एक सेकेंड, आंसर नंबर फोर देखिए क्या कहा गया है, यदि बल गति की विपरीत दिशा में, यदि बल गति की दिशा के विपरीत दिशा में हो तो वस्तु की गति में कमी आ जाती है। तो क्या होता है, वस्तु की गति में कमी आ जाती है। तो आज की वर्कशीट कंप्लीट होती है बेटा। वर्कशीट कंप्लीट करके अपने टीचर से चेक कराइए और बेटा प्लीज़ मेरे न्यू चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। मेरा न्यू चैनल का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया जा रहा है, तो प्लीज़ उसको लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। चैनल का नेम है टुडे मस्ती, आप लोगों के लिए नहीं है, आप लोगों के लिए है स्मार्ट स्टडी। तो बेटा अपनी वर्कशीट को कंप्लीट कीजिए। Thank you students.